खेल खेल में, खेल खेल की, खेल खेल ये आ जाएगा।
मित्रों, फिल्मों के अंदर तो आपने शतरंज की बहुत चालें देखी होंगी, लेकिन UPSC भी शतरंज के बहुत प्रश्न पूछ रहा है। अभी दो हज़ार तेईस के CSAT में पूछा कि एक टूर्नामेंट चल रही है जिसमें एक सौ पचास खिलाड़ी है, एक सौ पचास, और सबके बीच नॉकआउट मैच हो रहा है कि जो हारा उसको एलिमिनेट करना है, कोई भी टाई नहीं हुआ है। तो इस मैच के अंदर कुल मिलाकर कितने मैचेस हुए होंगे वो हमें जानना है।
ताकि विनर हमें पता चले।
जी, तो मधुकर सर कोई फॉर्मूला आप सिखा दीजिए, रटवा दीजिए कि हम इसे याद कर सकें।
नहीं सर, यहां तो हम प्रैक्टिकल करवाएंगे आपसे। मैं आपको बहुत सिंपल स्टेप में, केवल दो स्टेप में बता दूंगा कि कितने, और वो भी आप बताएंगे कि कितने मैच लगेंगे केवल मेरी दो स्टेप के बाद। सर आइए सर, अब देखिए दो खिलाड़ी है और केवल एक मैच होगा और पता चल जाएगा कौन विनर है, क्योंकि जो हारेगा उसको मैं भगा दूंगा।
बताइए सर। जी।
लेकिन दो खिलाड़ी में एक मैच लग रहा है। पर मैं आपको और दिखा दूं कि तीन खिलाड़ी होते तो कितने मैच लगते। सर अब मेरे पास तीन खिलाड़ी है और तीन खिलाड़ी के लिए मैं देखता हूं कितने मैच लगेंगे ताकि मैं विनर डिक्लेयर कर सकूं।
जी,
तो पहला मैच इन दो खिलाड़ियों के बीच में हो रहा है और देखते हैं कि इसमें कौन जीतता है। सो फाइनली जो खिलाड़ी हार गया है, मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि वो जल्द से जल्द अपना स्थान खाली करे। आइए अब आप मैच खेलिए हमारे साथ एक और। सर अब एक मैच हो चुका है, तीन खिलाड़ी हैं, अब केवल दो ही खिलाड़ी बचे हैं। अब एक और मैच मैं करवा रहा हूं ताकि आपको पता चल जाए कौन विजेता है। सो फाइनली मैं चाहूंगा कि हारने वाला व्यक्ति पुनः चला जाए यहां से। सो फाइनली विनर डिक्लेयर किया सर मैंने केवल दो मैच के बाद। अब मैं आपको समरी कर दूं, जब दो प्लेयर थे सर तो एक मैच खेलना पड़ा, जब तीन प्लेयर थे तो आपने देखा कि आपको दो मैच कराने पड़े। अब आप बताएं सर, एक सौ पचास प्लेयर है, कितने मैच?
दो खिलाड़ी में एक मैच, तीन खिलाड़ी में दो मैच, तो एक सौ पचास खिलाड़ी के अंदर मेरे ख्याल से एक सौ उनचास मैच होने चाहिए।
एग्जैक्टली सर, जब भी नॉकआउट की सिचुएशन हो, लाल लाली हो, याद रखो जितने प्लेयर होंगे उससे एक कम मैच में आप कभी भी आंसर ला सकते हैं। फिफ्टी प्लेयर हैं, फोर्टी नाइन मैच करिए, टेन प्लेयर हैं, नाइन मैच कर दीजिए। एन माइनस वन सबसे सिंपल तरीका सर।
Madhukar sir, ये तो आपने बहुत ही सरल और प्रैक्टिकल तरीके से हमको सिखा दिया कि शतरंज के नॉकआउट मैच की क्या स्थिति होती है, कोई फॉर्मूला रटना नहीं है। लेकिन इसके अलावा ऐसे कौन कौन से सम्स या सिचुएशन हो सकते हैं जहां पर हम यही कॉन्सेप्ट से UPSC के सवाल हल कर सकते हैं?
सर ऐसी तो बहुत सी अलग अलग वेरिएंट है, पर सबसे बेस्ट होता है जैसे प्रैक्टिकली हमने आपके सामने रखा तो एक बार सवाल आया था कि एक हजार पौधे हैं किसी के पास, लंबाई और चौड़ाई में पौधों की संख्या समान होनी चाहिए। ऐसे सवालों में भी हम बहुत सिंपल वे में बता सकते हैं कि कुल कितने पौधे लगेंगे किसी को भी अपनी शर्त पूरा करने के लिए। इसे सर मैं कभी भी कहता हूं कि आप प्रेजेंस ऑफ माइंड, मतलब एग्जाम हॉल में छोटे छोटे प्रैक्टिकल करके आंसर निकालिए। फार्मूले पे डिपेंड रहना बहुत बड़ा रिस्क है sir CSAT.
बिल्कुल सर, और बिल्कुल मित्रों, क्योंकि UPSC जिस प्रकार के जटिल और वैरायटी के सवाल पूछ रहा है, आप फॉर्मूला रट के जाएंगे स्पीड इंटू टाइम डिस्टेंस, वो ठीक है, पर हर जगह वो काम नहीं आएंगे। तो आपको ऐसे टीचर से पढ़ना चाहिए जिसकी खुद की कंसेप्चुअल क्लैरिटी, ग्रिप और कमांड है, एक दशक से ज़्यादा जिनको ये सब पढ़ाने का अनुभव है, ना सिर्फ UPSC के लिए बल्कि कैट के लिए। और ऐसे मधुकर सर का CSAT का कोर्स, क्योंकि अपनी UPSC एग्जाम बस करीब तीस दिन बाकी हैं, इसको आप देख सकते हैं at a discounted price of one thousand nine hundred ninety nine only, जिसके अंदर करीब फिफ्टी नाइन लेक्चर्स हैं और वन ट्वेंटी आवर्स की आपको पूरी रिकॉर्डिंग क्लास मिलेगी, साथ ही साथ Mock Test है, फॉर्मूला की पीडीएफ शीट और बहुत कुछ। सर इसके बारे में और कुछ आप बताना चाहते हैं?
Sir maths, reasoning, comprehension, data sufficiency और डाटा इंटरप्रिटेशन, जो प्रेजेंट सिनेरियो का पैटर्न है, जो इस टाइम में डिमांड है, हर एक चीज फुलफिल होगी। और मैं अभी दावा कर सकता हूं सर कि उस कोर्स को करने के बाद स्टूडेंट का अंदर से एक बूस्टअप हो जाएगा, कहेगा कि सर अब कुछ भी हो लेकिन इसमें प्रॉब्लम नहीं आएगा।
तो मित्रों, बाकी जगह पर ये होता है सिर्फ आपको शायद मैथ्स का कोर्स मिले, यहाँ पर maths, reasoning, comprehension, data interpretation, data sufficiency, पांच चीजें थाली में सजाकर मिल रही है एक्सपर्ट फैकल्टी द्वारा। और एग्जाम अब बहुत ही करीब है और ये ऑफर भी बहुत कम समय के लिए है, तो बिल्कुल भी टाइम वेस्ट ना करें। Link is in the description. Let's crack it.
Let's crack it.
Unacademy. Let's crack it.